हमारा तो ऐसा मानना है कि इस कलिकाल में, कलयुग में लोग सनातन धर्म पर उंगली उठा रहे थे लगातार, सनातन धर्म को पाखंडी बतला रहे थे। अच्छा, राम जी के आने के पहले हनुमान जी लीला करते हैं, लोग संतों को पाखंडी बता रहे थे, सनातन धर्म में कोई शक्ति भक्ति नहीं होती ऐसा बोल रहे थे। और ये फूफा करने वाले, फू वाले लगातार भोले भाले हिंदुओं का धर्मांतरण करवा रहे थे। हमारा ऐसा मानना है, ऐसे लोगों के मुंह पर ही तमाचा मारने के लिए बागेश्वर हनुमान जी का दरबार लगता है। जो कहते थे भगवान नहीं होते, दिव्य शक्तियां नहीं होती, ये सब कपोल कल्पना है। वर्तमान में ऐसा अगर हम बोलें तो बुरा ना मानना, हम अपने अभिमान में नहीं, बागेश्वर हनुमान जी के स्वाभिमान में बोल रहे हैं कि वर्तमान में सनातन धर्म के संतों को छोड़कर भारत के क्या पूरी दुनिया के जितने भी दूसरे मजहब के धर्मगुरु हैं, चाहे वो ऊ वाले हों चाहे वो फू वाले हों, हम मंच से ललकार कर कहते हैं दुनिया के किसी भी मजहब का धर्मगुरु बागेश्वर हनुमान जी के दरबार की शक्तियों का सामना नहीं कर सकता है। अपन भी यूपी वाले हैं, इसीलिए अच्छा यूपी वाले जहां रहते हैं हिलाकर रख देते हैं। हाँ, अब देख लीजिए, यूपी वालों ने पंडाल हिलाकर रख दिया, यहीं देख लीजिए। एक अपने बाबा जी हैं यहां, गोरखनाथ पीठ वाले महंत, अब वर्तमान में तो वो मुख्यमंत्री हैं, अच्छे अच्छों के घर पर बुलडोजर चला करके उन्होंने हिलाकर रख दिया। आ, अपन भी यूपी वाले हैं, अपन ने पूरे भारत में धर्म विरोधियों को हिला करके रख दिया। बोलो सीताराम, जोर से बोलो। अब ये जितने भी धर्म विरोधी थे ऐसे छुप गए जैसे उल्लू छिप जाते हैं। पहले बड़ा मुंह चलाते थे, अब नहीं आते हैं। हम उन्हें पुकारते रहते, आओ आओ my dear you come here, नहीं आते अब। तो मेरे पागलो, हम आपको बताएं, ये कृपा हमारे दादाजी के दादाजी श्री सन्यासी बाबा, जो कि यहीं मामखोर के रहने वाले, मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में ग्राम गढ़ा बागेश्वर धाम, जहां आज पूरे विश्व के लोग पहुंचते हैं, वहां उन्होंने सवा करोड़ हनुमान चालीसा का पाठ किया था।
एक पैर पर खड़े होकर हनुमान जी महाराज प्रकट भय, बोले मांगो। तब हमारे गुरुदेव ने कहा कि हमको कुछ नहीं चाहिए, जन सेवा चाहिए। तब श्री हनुमान जी महाराज के उस विग्रह में से बोले, जाओ, आज के बाद एक जगह हम मेहंदीपुर बालाजी के रूप में हैं, दूसरी जगह सालासर बालाजी के रूप में है, लेकिन बागेश्वर धाम छतरपुर मध्य प्रदेश में हम bageshwar balaji के रूप में जाने जाएंगे। और इतना ही नहीं, मुस्कुराते हुए श्री हनुमान जी ने हमारे गुरुदेव श्री सन्यासी बाबा को कह दिया, जाओ, जो भी यहां आएगा रोता हुआ आएगा, लेकिन दरबार से हंसता हुआ जाएगा।